स्थान के लिए नारी के सम्मान के लिए हजारो हजार कुरूसों ने अपना बंदान दिया है कि अपने परिवार में पुद्रफी डालने वालों की आँख फोड़ने की छम्ता रखते थे कि उन इसलिए कि नारी हमारी सम्मान की पात रहे हमें कुछ हो जाए हो जाए मगर हम नारी की दो पुद्रफी देखने वाले के भी आँख निकालने की छम्ता रखते अपने बच्चों को बच्पन से दिशा दो बच्पन के धर्म अध्याद के कर्ण में रखोगे तो वे कमीरी भटक पाएंगे अध्याद में जीने वाले बच्चों के जीन में भटकाऊ नहीं आता चुकि समिस्कार जिस तरहे शरीर के लिए आहार हो सक है उसी तरह शरीर के साजना तब पूजन पाढ़ ये उससे कई बुड़ा ज्यादा उस्यक है क्योंकि हमारी चेत्रा को हमारी सुस्मिना नाड़ी को हमारी प्राण सुक्ति को सात्युक्ता ही एक उसका आहार है आप सात्युक्त तक चीज़े नहीं डालोगे तो आउण पढ़ते चले जाएंगे भोतिक जगत के धीरे धीरे करके आवाद उठाओ कि अपने आसपास के समाज में मैंने कैसा जिसको जो पहनना हो पहने मगर आपको अपनी भारती पहनावे पर गर्व करो चाहे इसलिए हो चाहे पुरुसो भारती मर्यादाओं में रहो भारती वस्त पहनो अपने वस्त पर इतना गर्वगाउर घमन करो इतना सम्मान के साथ सर उठा के चलो कि बिदेशी पस्ची में सबता वाले लोग भी हमारे पर्वेश को पहनने के लिए बात दे हो जाए हमारी भारती इसलिए में सब कुछ वमाईत है और जिसकिन तुम सच्चे मन से मा की अराजना कर से चले जाओगे तुम्हारा बहुव्यूखी विकास होगा तुम्हारे ब्यतित्तु का विकास होगा मानसिक रूप से जो चोती जा रही है उनकी बुद्धिकारे नहीं कर रही पढ़ते जा देवर्टे बादों चीज़ भूलती चली जा रही है और ग्रामे लिजिनों में जाकर के देखो सो घरों में साइद दो चार घर के बच्चे ही पढ़कर के हाई स्कूल के आगे जा पाते हूं जंदर जंद बच्चों की मानसिक चंताएं कमजोर होती जा रही है चुकि आपके खान पेयन में पैनावे में यह जो परिवर्टन आ रहा है विफाक्ती चीज़ें आ रही है वे आपके मस्तिष को सतत कमजोर करें आपकी बहुत धिल चंता को कमजोर करें आपके सोचने समझने की चंता को कमजोर करें आपकी सुसुबना नारी को दबाओं बेने रहें और भी देर सुसुबना नारी जो जो मंद होती जाएगे प्राण चेतना जो जो मंद होती जाएगे आपका पतन सत्त सभी चेतनों सोना फिरू हो जाता है अते हैं ग्रहस्त से यूँ से समारो माता मैंस बर्दनी की आराधना सच्चा सच्चा इसनिस्था विफासर रगो कभी बलिटर मत दो कभी मांस मत चड़ाओ